दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल निराला कंस्ट्रक्शन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बन रहे घर का डिज़ाइन दिखाना चाहता हूं और ये जो घर आज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं ये इंडियन मिडिल क्लास फैमिली के लिए बनाया जा रहा है। अगर आप भी अपने लिए एक छोटा सा घर बनाना चाहते हो और कम पैसा में एक अच्छा लुक देना चाहते हो घर को, तो आप इस वीडियो को देखिए, बहुत सारा आइडिया आप ले सकते हो। इस घर का खिड़की का बात कर ली जाए तो देख सकते हो नीचे वाला हिस्सा में 20 इंच से लेकर 22 इंच के आसपास में स्लैब निकाला गया है। फिर दोनों तरफ पट्टी का डिज़ाइन है, आप देख सकते हो ईंट के द्वारा इस पट्टी को बनाया गया है। और इसके सेट की तरफ बात किया जाए, इसके सेट की तरफ देखा जाए तो ऊपर में स्लोप डिज़ाइन के साथ साथ नीचे में आर्क शेप का भी प्रयोग किया गया है। साथ में इस घर का जो खिड़की है उसमें ग्रिल का बात कर लिया जाए तो देख सकते हो टेन एम एम का स्क्वायर सरिया के साथ एक सुंदर सा ग्रिल कम वजन में ही यहाँ पे बना लिया गया है। इस घर का खिड़की की बात कर लिया जाए तो इसका संख्या जो है वो फ्रंट व्यू में दो है। एक आप बाएं तरफ वाला देखा था, उसके साथ साथ एक दाहिने तरफ भी आपको सेम डिज़ाइन वाला खिड़की देखने को मिल जाता है। साथ में बीचों बीच इस घर का मेन एंट्रेंस है उसे रखा गया है, आप जैसा कि देख रहे हो। और जो मिडिल वाला हमारा दरवाज़ा होगा उसके ऊपर वाला जो स्लैब है वो छज्जा के रूप में काम करेगा। बिल्कुल सिंपल वे में बीच वाला जो हमारा दरवाज़ा है उसको बनाया गया है। आप चाहो तो वहाँ पे दो तीन पट्टी डिज़ाइन उसके ऊपर में जो छज्जा निका, निकाला गया है उस पर भी लगा सकते हो, थोड़ा बहुत और भी ज़्यादा इसका लुक बढ़ सकता है। तो दोस्तों ये तो बात था नीचे का। अब चले चलते हैं ऊपर की तरफ, देखते हैं कि आखिर जो इस घर का छत है उसे किस तरीके से बनाया गया है कि इसका घर का जो लुक है उसे बढ़ाने के में ये मदद कर रहा है। विंडो आपने देख लिया सेम साइज का है, ये बहुत ज़रूरी है कि दोनों जो विंडो रहे सामने की तरफ वो सेम साइज का हो। और ये जो आप खिड़की देख रहे हो जो ऊपर वाला छज्जा है उसका स्लोप डिज़ाइन और जो स्लोप डिज़ाइन के साथ साथ आर्क है उसका भी सेम साइज का होना बहुत ज़रूरी है। साइज अलग होगा तो फिर वो आपके लुक पे असर डालता है। ऊपर की तरफ चलते हो तो आपको तीन से साढ़े तीन फीट के आसपास में निकला हुआ छज्जा नज़र आता है और उसके ऊपर सिर्फ पाँच इंची का ये जो ब्रिक वर्क आप देख रहे हो ये किया गया है। और जो खाली जगह आप देख पा रहे हो ब्रिक वर्क के बीच में, इस खाली जगह में खाली नहीं छोड़ा जाएगा। यहाँ पे आप चाहो तो पाइप का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर रेलिंग का इस्तेमाल भी कर सकते हो। दोस्तों इस घर का वीडियो मैंने पहले भी आप लोग के लिए डाला हुआ है, जब इस घर का प्लास्टर का काम चल रहा था, मतलब प्लास्टर का पहले का वाला भी लुक आप देख सकते हो कि कैसे इसे बनाया जाता है, जो भी पट्टी डिजाइन है या फिर ब्रिक वर्क किस तरीके से किया गया है। सिर्फ पाँच इंची का यहाँ पे ब्रिक वर्क करते हुए इसे बनाया गया है, तो आप उससे भी सीख सकते हो। उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप जाकर देख सकते हो कि इस घर को किस तरीके से बनाया गया है। ये जो खाली जगह है यहाँ पे रेलिंग लगने के बाद और एक अच्छा कलर कॉम्बिनेशन के साथ पेंट होने के बाद ये जो पट्टी आप देख रहे हो बिल्कुल स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ऊपर हिस्सा में आप देख सकते हो, तो एक अच्छे कलर कॉम्बिनेशन के साथ पेंटिंग के बाद इस घर का जो लुक है और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है। तो अगर आप एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हो, 25 फीट से लेकर 35 फीट चौड़ा ज़मीन में आप अपना घर का फ्रंट एलिवेशन रखना चाहते हो तो इस तरह से इस टाइप का अपना घर का जो एलिवेशन है वो रख सकते हो, जहाँ पे पाँच इंची का ऊपर में छत के ऊपर पैरापेट वाल देते हुए, नीचे में कुछ खिड़की का डिजाइन देते हुए, बीच में डोर रखते हुए आप इस तरीका से एक सुंदर सा घर बना सकते हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बहुत ही जल्द कंस्ट्रक्शन कॉस्ट और इस घर का वॉक थ्रू वीडियो भी मैं लाने वाला हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।